किस तरीके से जो लोग हैं, जो मजदूर वर्ग है, घर नहीं जा पारा है, उन तक खाना जरूर पहुचे, उनको राहत मिले, इसका भी उन्होंने जिक्र किया रही कोरोना पर राहूल गांदी को आपने सुना, देश में किलर वाइरस से कैसे हरकम मचा है, इसका अपडेट आपको बताते हैं, कोरोना पॉजिटिव केस का ग्राफ आज 12,000 के पार चला गया, देश में कोरोना के कुल 12,380 केस हो चुके हैं, अब तक 414 लोगों की कोरोना की तो जिस कोरोना मीटर का हम जिकर कर रहे थे, वो आपके सामने रख रहा हूँ, 12,380, अभी तक किल मरीज कोरोना के सामने आएं, 1489 लोग इसमें से ठीक हो चुके हैं, और 414 लोगों की मौत हुई है, ये कोरोना का अभी तक कांकड़ा है, अभी तक की स्टेटस रिपोर्ट है, अब आपको महराश्र की स्थिती बता देता हूँ, महराश्र में जो स्थिती है, महराश्र में अब तक 3081 केसे सामने आ चुके हैं, 1500 से ज़ादा केसे आज सामने आए हैं, मौत 187 लोगों की हुई है, महराश्र में लगातार केसे बड़े हैं, कम नहीं हुए हैं, मुंब में और 113 लोगों की मौत हुई है, मुंबई में, दिल्ली का हाल आपके सामने हैं, दिल्ली में 1578 केसे सामने आए हैं, 32 लोगों की मौत हुई है अब तक, इसके अलावा अगर बात करें, देश के दूसरे हिस्सों की, मध्यप्रदेश में 1090 केसे 55 लोगों की मौत हुई है, और इंदौर जैसे मुंबई महराश्रों का सबसे बड़ा होट स्पॉट बना है वैसे ही इंदौर मद्यप्रदेश का सबसे बड़ा होट स्पॉट है 696 केसिज यहाँ पर और 49 लोगों की मौट अब आपको गुजरात का अपडेट बताते हैं गुजरात में पिछले 12 घंटों में कोरोना के 105 नए मरीज सामने आए गुजरात में कोरोना के कुल मरीजों की संख्या 871 हो चुकी है यह गुजरात कहां कड़ा है 870 केसिज और 33 लोगों की मौट गुजरात में हुई है तो एक तरफ देश में कोरोना मीटर का ग्राफ बढ़ता जा रहा है वहीं कुछ जगों से ऐसी तस्वीरे आ रही हैं जिसे जानकर आपका गुस्सा बढ़ जाएगा दिल्ली में मरकज के बाद कोरोना का सबसे बड़ा होड़ स्पॉर्ट है चांद्नी महल का इलाका चांद्नी महल पर ही बड़ा खुरासा हुआ है जो कुरोना वारियर खुद को खत्रे में डालकर चांद्नी महल में सेनिटाइजेशन करने जा रहे हैं उन पर गलियों से पत्थर और पूरा फिका जा रहा है MCD कर्मचारियों का दावा है कि उन पर गलियों में ठूका भी जा रहा है चांद्नी महल वही इलाका है जहां की 13 मस्जिदों से 52 संट्र में जमातियों को निकाला गया था और अब तक इस इलाके में 5 लोगों की मौत हुई चांद्नी महल के लोगों की इन हरकतों की वज़े से सफाई कर्मियों को काफी दिक्कत हो रही है हमें समय चांद्नी महल इलाके में हैं यहां पर तीन से ज़्यादा मौते हो चुकी हैं कॉरोना वाइरस की वज़े से दो पुलिस कर्मी कॉरना पॉजिटिव हैं जिसकी वज़े से करीबन 50 के लगबग और पुलिस कर्मियों को सेल्फ कॉरंटाइन के लिए कहा गया है चांदी महल के SHO को भी कॉरंटाइन किया गया है और इसके साथ साथ इस समय जो सेंट्रल MCD की टीम है वो लगातार शिड़काफ कर रही है सेनिटाइजेशन प्रोसेस में लगी हुई है और लोगों को हिदायत दे रही है ताकि वो अपने घरों में रह सके यह पूरा एरिया बहुत ही कॉमपेक्ट है इसलिए चुनौतियां और बढ़ जाती है मेरा नाम पावन है इस एरिया अंदर बहुत दिक्कत आ रही है एक तो लोगवक्त समझ नहीं रहे है उपर से माजात गलत परताओ कर रहे है उन्हों को कोई फरग नहीं पढ़ रहा और सो में से 80% बंदों ने तो मास तक नहीं पहन रखा क्या दिक्कत होती है यह बहुत ही क्लोज गलिया है अब सामने देखें तो यह क्लोज गलिया है उसके अंदर जो इस समय सेंट्रल M.C.D. के करमचारी है वो छिड़काव कर रहे है उसके साथ साथ जो यहां के वॉलेंटियर्स है वो भी एक दूरी बनाकर आगे की तरफ चल मुझारी है यह जुद बनाके लोग रहते हैं आप लोगों को यह समझना होगा कि यह सारे लोग जो सफाई करने के लिए वहां पहुंचे हैं वह उन लोगों के लिए ही पहुचे हैं ताकि उन तक वायरस ना पहुंच सके फिलालेक छोड़े से ब्रेक लिए रुख रहे हैं ब्रेक की बात देखिए मौलाना साथ पर बड़ा खुलासा नए आउडियो टेड़ कर दो कर दो को कर दो हुआ ज मौलास हुआ कर दो झाल, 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 झाल.